नमस्कार सभी को, Arête चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत। जानकारी लेते हैं आज हम deep ocean mission के बारे में। Deep ocean mission जो है इसका ब्लूप्रिंट पहले ही तैयार हो गया था, लेकिन हाल ही में पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय जो है M O E S ministry of earth science के प्रस्ताव को मोदी सरकार जो है उसने मंजूरी दे दी है। इसके कुछ objectives है यानी उद्देश्य है, आइए जानते हैं इसके उद्देश्य के बारे में। तो पहला जो उद्देश्य है इसका यह है समुद्री संसाधनों का पता लगाना, यानी ocean रिसोर्सेज जो है उसके बारे में जानकारी लेना। फिर है blue economy जो है उसका बढ़ा, उसको बढ़ावा देना। और तीसरा जो है वह है डीप ओशन में काम करने की जो टेक्नोलॉजी है उसको डेवलप करना। और चौथा जो है कि इस मिशन को लागू करने के लिए जो एम ओ ई एस है वो इसका नोडल मंत्रालय होगा। जानते हैं कि इसका यह मिशन हमारे लिए इतना इम्पोर्टेंट क्यों है? क्योंकि हम देखते हैं कि पृथ्वी पे सत्तर प्रतिशत जल है और समुद्र के छह हज़ार मीटर के नीचे खनिज पाए जाते हैं, उसका अध्ययन करना और उसका सर्वे करना। अगला प्रश्न हमारे सामने ये आता है कि ocean हमारे लिए इतने इम्पोर्टेंट क्यों है? क्योंकि अगर हम देखें तो भारत जो है इसका जो सत्तर प्रतिशत हिस्सा है वह पानी से या जल से घिरा हुआ है और भारत की जो थर्टी परसेंट आबादी है वो कोस्टल एरिया में निवास करती है, जिसमें नाइन स्टेट्स आते हैं। और ये जो कोस्टल एरिया है ये लगभग सात हज़ार पाँच सौ सोलह पॉइंट सिक्स किलोमीटर लंबी है। साथ ही साथ भारत में एक हज़ार तीन सौ बयासी जो है वो आइलैंड्स है और इसी की वजह से जो है ocean हमारे लिए बहुत महत्व रखता है, क्योंकि ocean जो है वो स्टोर हाउस है फूड का, एनर्जी का, मिनरल्स का, मेडिसिन्स का और बहुत सारे चीज़ों का। तीसरा प्रश्न हमारे सामने आता है कि what is blue economy. तो जो blue economy है उसका मतलब ये है कि जो आर्थिक एक, यह एक तरह की अर्थव्यवस्था है जो समुद्र के संसाधनों पर आधारित है। इस मिशन के लिए लगभग जो अनुमानित लागत है वो चार हज़ार सतहत्तर करोड़ रुपए आकी गई है। इसे चरणबद्ध तरीके से लागू किया जाएगा और यह इसकी जो अवधि है यह पाँच वर्ष की होगी। मनुष्य ने चार या पाँच प्रतिशत भाग ही ocean का एक्सप्लोर किया है, जबकि पचानवे प्रतिशत भाग एक्सप्लोर करना भी बाकी है। भारत को पंद्रह साल का कॉन्ट्रैक्ट मिला है, खास करके I S A के द्वारा, यानी इंटरनेशनल सी बेड अथॉरिटी के द्वारा, जो कि यूनाइटेड नेशन की ही अथॉरिटी है। इसमें भारत को इंडियन ocean की पचहत्तर हज़ार स्क्वायर किलोमीटर की जो एरिया है उसको एक्सप्लोर करने की अनुमति मिलेगी, जिसमें पॉलीमेटालिक नोड्यूल्स होंगे जो समुद्र के सी बेड में होंगे, जो कि पोटैटो के शेप में है, चट्टाने हैं, जिसमें मैग्नीज, कोबाल्ट, निकल और कॉपर खनिज होंगे।
साथ ही साथ भारत को मेडागास्कर के साउथ ईस्ट एरिया में 10,000 स्क्वायर किलोमीटर की जो एरिया है उसको एक्सप्लोर करने की अनुमति मिलेगी, जिसमें हाइड्रोथर्मल सल्फाइड यानी अंडर वाटर वोल्केनोज है, जिसमें गोल्ड और प्लेटिनम होंगे, उसका भी खनन किया जाएगा। Deep ocean mission के जो है वो सिक्स मेजर कंपोनेंट्स है। आइए जानते हैं इसके सिक्स मेजर, मेजर कंपोनेंट्स के बारे में। तो जो पहला कंपोनेंट है वह है development of technology for deep sea mining and manned submersible, यानी गहरे समुद्र में खनन और मानवयुक्त पनडुब्बी हेतु प्रौद्योगिक विकास। इसके लिए मत्स्य 6000 नाम की एक मानवयुक्त पनडुब्बी विकसित की जाएगी, खास करके इसरो और के द्वारा। और यह पनडुब्बी तीन लोगों को 6000 मीटर तक की गहराई पे ले जाएगी। इस तरह की जो पनडुब्बी है वह अमेरिका, रशिया, जापान, फ्रांस और चाइना के पास है और भारत अब छठा देश हो गया इस टेक्नोलॉजी में। हिंद महासागर में जो है वहाँ पर फ्रांस, चाइना और जापान काफ़ी सक्रिय है। इस पनडुब्बी होने के बाद भारत भी अब हिंद महासागर में काफ़ी सक्रिय रहेगा। दूसरा जो कंपोनेंट है वह है deep ocean survey and exploration, यानी गहरे समुद्र में सर्वेक्षण और अन्वेषण, यानी गहरे समुद्र में सूक्ष्म जीव और वनस्पतियों का सर्वेक्षण और जैव संसाधनों का अध्ययन किया जाएगा। तीसरा जो है वह development of ocean climate change advisory services, यानी महासागर जलवायु परिवर्तन सलाहकार सेवाओं का विकास। तो जलवायु परि-, परिवर्तनों के भविष्यगत अनुमानों को समझने का इसके द्वारा प्रयास किया जाएगा। चौथा जो है वह है energy and fresh water from the ocean, यानी महासागर से ऊर्जा और मीठा पानी विकसित करना। तो ocean thermal energy conversion, conversion जो है, जो ए ओ टी ई सी के नाम से जानी जाती है, क्योंकि महासागर जो है वह थर्मल ऊर्जा रूपांतरण जो है उसमें एक ऐसी प्रक्रिया है जो गहरे ठंडे महासागर के पानी को गर्म उष्णकटिबंधीय सतह के पानी के बीच के तापमान के अंतर का उपयोग करके बिजली का उत्पादन करती है। क्योंकि सोलर जो रेडिएशन है वो ocean एब्जॉर्ब करता है और उसे इलेक्ट्रिक एनर्जी में कन्वर्ट करता है। क्योंकि ocean जो है वह world largest solar energy collect करता है two third of the earth surface की। फिर अगला है advance marine station and ocean biology, तो महासागर जीव विज्ञान हेतु उन्नत समुद्री स्टेशन का निर्माण करना। छठा जो कंपोनेंट है वह है technological innovations for exploration and conservation of deep sea biodiversity, यानी गहरे समुद्र में जैव विविधता की खोज एवं संरक्षण के लिए नई तकनीकी नवाचार का विकास करना। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि डीप ocean जो मिशन है, इसके जो हमें फ़ायदे हैं तो इसके साथ साथ कुछ इसके दुष्परिणाम भी है। जैसे ocean से हमें खनिज तो हम खनिज तो प्राप्त कर लेंगे, साथ ही साथ हमारी आर्थिक स्थिति भी मजबूत होंगी, लेकिन हो सकता है इसकी हमें भारी कीमत चुकानी पड़े, क्योंकि हर कार्य के पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों ही एस्पेक्ट्स होते हैं। कहीं ऐसा तो नहीं कि इस नई क्रांति की वजह से पर्यावरणीय नुकसान हो जाए और गहरे समुद्री खनन से हमें खतरा भी पैदा हो जाए, और हो सकता है कि अधिक खनन होने से समुद्र का जो इकोसिस्टम है वो भी बदल जाए। तो ये थी जानकारी deep ocean mission के बारे में। अगले वीडियो में हम नए विषय के साथ आएंगे, तब तक के लिए नमस्कार। हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और अपने कमेंट्स कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर लिखें। धन्यवाद।